एक अच्छा document controller बनने के लिए आपको प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का नॉलेज अगर आप नहीं रखते हैं तो आप एक अच्छा document controller कभी भी नहीं बन सकते हैं। तो ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट क्या होता है, हम इस बारे में बात करेंगे। तो गाइज आज का जो हमारा वीडियो होगा document controller के ऊपर में होगा और हम इसको अब पार्ट वाइज में डिवाइड करेंगे। तो गाइज आप देख रहे हैं Jami Classes, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद रहमतुल्लाह। तो आज हमारा जो टॉपिक नंबर 1 होगा गाइज वो होगा documents controller के प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के बारे में। दूसरा नंबर का जो टॉपिक होगा वो इलेक्ट्रॉनिक्स डॉक्यूमेंट्स के बारे में होगा। तीसरा जो टॉपिक्स होगा गाइस वो होगा किस किस तरह का डॉक्यूमेंट्स जो है as a document controller use किया जाता है, एज अ Transmital यूज़ किया जाता है। तो गाइस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा तो आपको बात की जो डेप्थ की जो इन्फॉर्मेशन है, गहराई की जो इन्फॉर्मेशन है आपको समझ में आएगी आसानी के साथ और आप इस चीज़ से बहुत कुछ सीखने मिलेगा। जहाँ तक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की बात होती है, हमें इस बात का इन्फॉर्मेशन ज़रूर होना चाहिए कि एक प्रोजेक्ट किस तरह से रन करता है, तभी जाकर के हम उसके बिहाफ में डॉक्यूमेंट्स का जो डॉक्यूमेंटेशन का जो काम है वो आसानी के साथ कर सकते हैं। तो एज अ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को समझने के लिए पहले हम समझेंगे कुछ बेसिक चीज़ को, जिसको आपको समझने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए देखना होगा गाइस। तो बताना चाहूँगा कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को समझने के लिए सबसे पहले हम समझेंगे इस बात को कि प्रोजेक्ट जो रन करता है वो तीन मैनेजमेंट में रन करता है। पहला मैनेजमेंट जो होता है वो क्लाइंट्स होता है, दूसरा मैनेजमेंट कंसल्टेंट होता है, तीसरा मैनेजमेंट जो अपनी कंपनी जो मेन कॉन्ट्रैक्टर होता है वो होता है। तीनों मैनेजमेंट की अपनी अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। एज अ document controller हमें तीनों मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझना ज़रूरी है। क्लाइंट जिसने हमें प्रोजेक्ट दिया है, जिसके प्रोजेक्ट्स के लिए हम काम कर रहे हैं, उनके अपने टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, उनके अपने ऑफिशियल कम्युनिकेशंस होते हैं। हम आगे चल के बात करेंगे कि किस तरह से इनके ऑफिशियल कम्युनिकेशंस को रिकॉर्ड किया जाता है और किस तरह से हम इसको फॉलोअप करते हैं। दूसरा कंसल्टेंट जो बिटवीन क्लाइंट और मेन कॉन्ट्रैक्टर के बीच में एज अ मीडिएटर होता है, जो मेन कॉन्ट्रैक्टर के काम को जज करता है और अपने जजमेंट के बिहाफ में वो जो क्लाइंट्स हैं उनको रिपोर्ट सबमिट करता है और जिस रिपोर्ट के बिहाफ में मेन कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट रिलीज होता है। तो गाइस अब मैं बताना चाहूँगा ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का जो बेसिक जो प्रिंसिपल था, मैनेजमेंट किस तरह का होता है और एक प्रोजेक्ट किस तरह से रन करता है, वो मैं आपके साथ शेयर किया। अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस सिस्टम भी कहते हैं। एज अ document controller आपको इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में भी इंफॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है। ये क्या होता है एक्चुअली गाइस, क्या होता है कि हम किस तरह का भी जब हमें कंस्ट्रक्शन फील्ड में स्पेशली जब हम काम करते हैं तो हमें जो है डॉक्यूमेंटेशन जो मैनेज करना होता है वो दो तरीके से मैनेज करना होता है, आइदर हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी। ठीक है, अब ये जो डॉक्यूमेंट्स को हम मैनेज करते हैं सॉफ्ट कॉपी, ये इलेक्ट्रॉनिक्स बेस में हम यूज़ करते हैं, इसको हम लोग सेव करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स डेटा में। यही इसी को कहते हैं हम लोग इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस मैनेजमेंट भी कहते हैं और EDMS भी कहते हैं। ठीक है, बताना चाहूँगा इलेक्ट्रॉनिक्स थ्रू इलेक्ट्रॉनिक्स डेटाबेस हम लोग अपने डॉक्यूमेंट्स को कैसे मैनेज करते हैं। सबसे पहले ईमेल्स, हम ईमेल्स के थ्रू जो है कम्युनिकेशंस करते हैं, लेटर वगैरह सॉफ्ट कॉपी ईमेल करते हैं क्लाइंट को या कंसल्टेंट को, उनका जो भी रिप्लाई आता है हम उन सॉफ्ट कॉपी को सिस्टम में फोल्डर बना करके हम सेव कर लेते हैं। दूसरा भी होता है जब भी हम कोई किसी भी तरह का ड्राइंग सबमिटल, मटेरियल सबमिटल, उसके बाद इंस्पेक्शन रिपोर्ट, इन सब की कॉपी जो है एक CD compact disc में बना करके हम लोग कंसल्टेंट को सबमिट करते हैं। ये दूसरा तरीके का हो गया कि इलेक्ट्रॉनिक्स, ये क्योंकि कॉम्पैक्ट डिस्क भी एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और जिसमें हम लोग सॉफ्ट कॉपी को जो है अरेंज करके कंसल्टेंट को सबमिट करते हैं। कोई भी तरह का ड्राइंग हो गया, चाहे वो स्ट्रक्चर है, आर्किटेक्चर है, आईडी ड्राइंग है, ठीक है, इन सभी ड्राइंग्स को हम लोग जिप फोल्डर बना के कॉम्पैक्ट डिस्क में जो है सेव करते हैं और उस कॉम्पैक्ट डिस्क की कॉपी जो है वो कंसल्टेंट को सबमिट करते हैं। कभी कभी क्या होता है, पेमेंट जो है, पेमेंट की हार्ड कॉपी जो होती है उसको अर्जेंट बेस में अगर भेजना है, या तो हम जिप फोल्डर बना के ईमेल्स करते हैं, ईमेल के थ्रू हम लोग क्लाइंट को भेजते हैं या कंसल्टेंट को सबमिट करते हैं, और बाई हार्ड कॉपी के साथ एक कॉम्पैक्ट डिस्क भी बना के भेजते हैं। क्योंकि क्लाइंट क्या होता है, कभी कभी क्लाइंट या कंसल्टेंट क्या होता है, उनके पास इतना वक्त नहीं होता है कि वो एक एक पेज को पलट पलट के देखे, तो वो क्या करते हैं, सॉफ्ट कॉपी उनके लिए ईजी होता है किसी भी चीज़ को मॉनिटर करने के लिए, ठीक है। तो ये था guys electronic database management system. अब बताना चाहूँगा कि इसमें एक और पार्ट होता है, इसको बोलते हैं लॉग शीट मेंटेन करना। अब हम किसी भी तरह का कम्युनिकेशन कर रहे हैं, चाहे वो हम लेटर के थ्रू कम्युनिकेशन कर रहे हैं, चाहे हम मटेरियल सबमिटल के थ्रू कम्युनिकेशन कर रहे हैं, या हम सॉफ्ट ड्राइंग के थ्रू हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो जो भी कम्युनिकेशन हम कर रहे हैं उसका लॉग शीट हम मेंटेन रखते हैं अपने रिकॉर्ड के लिए कि हम किस तरह कम्युनिकेशन कर रहे हैं और कब कब कौन कौन सा लेटर या डॉक्यूमेंट्स हमने जमा किया है और उसका किस तरह का जो रिज़ल्ट है हमारे पास है, वो सबमिट हुआ, कब सबमिट हुआ, कंसल्टेंट ने कमेंट्स किया, कब कमेंट्स किया, उनकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो हम अपने जो लॉग शीट एक्सेल शीट में हम लोग जो लॉग शीट बनाते हैं उसमें हम लोग मेंटेन करते हैं। बात करेंगे गाइस कि Transmital क्या होता है, मटेरियल सबमिटल क्या होता है, शॉप ड्राइंग क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले हम आते हैं Transmital में। जब भी हम किसी तरह का इंफॉर्मेशन, चाहे वो सॉफ्ट कॉपी के थ्रू हो, हार्ड कॉपी के थ्रू हो, चाहे कोई सा सैम्पल हो, ठीक है, किसी भी तरह का सैम्पल हो, चाहे वो हार्ड सिस्टम के थ्रू सैम्पल हो या सॉफ्ट सिस्टम कॉम्पैक्ट डिस्क के अंदर कोई सैम्पल हो, तो इस चीज़ को हम लोग जब भी किसी को सबमिट करते हैं या किसी को देते हैं तो एक Transmital बनाते हैं, उसमें मेंशन होता है कि हम क्या सामान दे रहे हैं, ऊपर में हेडिंग होता है, Transmital का हेडिंग होता है गाइस, और हम लोग किसको सबमिट कर रहे हैं उसका जो है उनको हम लोग टू में रखते हैं, और फ्रॉम किसको, हमारी कंपनी से जा रहा है तो फ्रॉम से हमारी कंपनी रहती है, और जो सबमिट कर रहा है उनका अपना नाम और सिग्नेचर रहता है। फिर वो जब जो भी बंदा वहाँ रिसीव करता है फर्स्ट पार्टी में, वो अपना signature as a receive as a confirmation वो उस Transmital को वापस से रिटर्न कर देता है। तो इस बात का ये एविडेंस हो जाता है कि हमने जो भी डॉक्यूमेंट्स उनको पहुंचाया है वो उन्होंने वो डॉक्यूमेंट्स रिसीव कर लिया है। तो एक बहुत बड़ी जो है ऑफिशियल कंफर्मेशन भी हो जाती है। अब हम बात करते हैं जो मटेरियल सबमिटल्स हैं, मटेरियल सबमिटल्स गाइस ये मोस्टली चाहे वो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड मटेरियल हो या MEP से रिलेटेड मटेरियल हो, हम किसी भी तरह का मटेरियल का सैंपल जब कंसल्टेंट को अप्रूव करने के लिए सबमिट करते हैं तो उसके साथ मटेरियल डेटाबेस भी आता है। जो जिस कंपनी से हम मटेरियल का सैंपल मंगाए हैं वो उस कंपनी अपने टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की जो अटैचमेंट है वो देती है, अपनी कंपनी के बारे में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन बताती है कि वो कंपनी कहाँ कहाँ ऑलरेडी प्रोडक्ट सप्लाई कर चुकी है और उसका कस्टमर रिव्यू कैसा रहा है, वो सारा एक इन्फॉर्मेशन एक बुकलेट में आता है। तो जो भी सैंपल हम जब क्लाइंट को सबमिट करते हैं अप्रूवल के लिए, उनके रिवीजन के लिए, ठीक है, तो हम क्या करते हैं उसके लिए एक मटेरियल सबमिटल बनाते हैं और उसमें हम मेंशन करते हैं ये जो मटेरियल है कौन से सप्लायर से हमें रिसीव हुआ है, इसका जो लोकल डीलर कौन है और उस प्रोडक्ट की जो स्मॉल स्पेसिफिकेशन है, ये प्रोडक्ट कहाँ यूज़ होगा और किस पर्पज़ से यूज़ होगा, वो सारा स्मॉल जस्टिफिकेशन हम लोग मटेरियल सबमिटल में मेंशन करते हैं। और उसमें फिर ऑथराइज्ड पर्सन जो है, जो भी प्रोजेक्ट का CM होगा, कंस्ट्रक्शन मैनेजर या PM project manager, कोई एक बंदा जो है उसमें साइन करेगा एज अ कंफर्मेशन कि उसने भी इस बात का जो है कंफर्मेशन ले लिया है कि ये जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स है, पर्टिकुलर जो आइटम्स हैं, वो कंसल्टेंट को सबमिट होने के लिए जा रहा है, उसके एक नॉलेज के लिए बस, ठीक है। एक इसकी दो कॉपी बनती है मटेरियल सबमिटल की। तो जब हम कंसल्टेंट को हम लोग अपना मटेरियल सबमिट करते हैं तो वो एक कॉपी में रिसीविंग का साइन लेकर के अपना स्टम्प लगा के वो कॉपी रिटर्न कर देता है। फिर इसी कॉपी को हम लोग अपने एक्सेल शीट में जो है, हम जिसको हम लॉग शीट की बात कर रहे थे, उसमें हम लोग अपडेट कर लेते हैं कि इसका अपना एक रेफरेंस नंबर हम लोग खुद से जनरेट कर लेते हैं, क्योंकि अब जाहिर सी बात है ना, एक के बाद 2, 3, 4, 5 इस तरह से अगर हम लोग मटेरियल अगर सबमिट कर रहे हैं अप्रूवल के लिए तो एक सीरियल नंबर हमें ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है। क्योंकि अगर हम डेटाबेस को मेंटेन कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, तो वहाँ पर हम लोग सीरियल नंबर 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके देते जाते हैं हर एक फाइल को। तो इससे क्या होता है, हमें काम को समझने में, करने में, खोजने में आसानी होता है, ठीक है। तो ये जो है मटेरियल सबमिटल का छोटा सा जस्टिफिकेशन था। अब बात करते हैं shop drawing. Shop drawing guys 3 से 4 तरह का होता है। एक होता है सिविल, सिविल में हो जाता है structure shop drawing, architecture shop drawing और interior designing shop drawing. Mechanical में अगर हम MEP में अगर आते हैं तो mechanical shop drawing, electrical shop drawing और प्लम्बिंग में आपका फायर फाइटिंग भी आ जाता है, प्लम्बिंग है, क्योंकि दोनों का जो डिज़ाइन जो है सिमिलर माना जाता है, तो इसकी वजह से इसको एक ही कॉन्सेप्ट में डाला जाता है। अदर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग है, 3 कैटेगरी में ही डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो इसको भी अगर हम इस तरह का ड्राइंग अगर हम सबमिट करते हैं तो इसका शॉप ड्राइंग Transmital या सबमिटल बोल सकते हैं, इसको बनाया जाता है। और उसके बाद इसको जो है सेम प्रोसीजर को फॉलो करते हैं, जस्टिफिकेशन लिखते हैं, ड्राइंग का अपना रेफरेंस नंबर होता है उसको सबमिटल में मेंशन करते हैं कि ये पर्टिकुलर ड्राइंग है, उसके बाद कौन से एरिया का ड्राइंग है वो जस्टिफिकेशन से लिखते हैं। उसके बाद CM या PM से अप्रूवल लेते हैं फॉर their acknowledge.
उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, दो कॉपी क्रिएट करते हैं और इसके साथ ज़रूर से सॉफ्ट कॉपी के जो है ड्राइंग की एक सॉफ्ट कॉपी बना करके Transmital के साथ अटैच करते हैं, क्योंकि अब जितना सारा ड्राइंग होता है, 10 ड्राइंग, 20 ड्राइंग, कभी कभी तो 50 ड्राइंग्स भी होता है। अब कंसल्टेंट हर ड्राइंग को खोल के तो देखने नहीं जाएगा, तो सॉफ्ट कॉपी उनके लिए आसानी होता है। वो सॉफ्ट कॉपी को जो है अपने लैपटॉप में, सिस्टम में, जहाँ कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं उनके लिए आसानी होता है काम को जस्टिफाई करने में, उनका टाइम बचता है। तो इस चीज़ को वो लोग ज़्यादा प्रीफरेंस देते हैं, ठीक है। कभी कभी होता है कि वो हार्ड कॉपी पे भी प्रेफरेंस करते हैं, रिमार्क्स वगैरह लिखते हैं, लेकिन अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एज अ document controller हम सॉफ्ट कॉपी को ज़रूर से अटैच करें। तो गाइज़ ये था आपका Transmital का जस्टिफिकेशन मैंने आपको दिया। और मैं बताना चाहूँगा documents Controller की और भी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, यहाँ तक कि काफ़ी नहीं है। तो आगे मैं पार्ट 2 जब बनाऊँगा तो उसमें आपको डिटेल्स ज़रूर से दूंगा। तो प्लीज़ आप जो है चैनल्स को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और thank you so much for watching my channel.